Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। गुड न्यूज़, खुशखबरी, बिग ब्रेकिंग न्यूज़, जो भी आप बुलाना चाहें बुला सकते हैं। बड़ी अपडेट आ गई है। EKLAVYA MODEL RESIDENTIAL SCHOOL teaching and non teaching staff recruitment 2023 से रिलेटेड बहुत ही बड़ी अपडेट आई है। दस हज़ार तीन सौ इक्यानवे, ten thousand three ninety one teaching and non teaching post permanent post के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू हो गई है। आपको याद होगा मैंने दो वीडियोस बनाए थे, एक तो हाई कोर्ट का स्टे लग गया है, उसके बाद दूसरी वीडियो मैंने फिर से बनाई थी सभी के लिए कि हाई कोर्ट के स्टे को हटा दिया गया है, ये कह के कि ठीक है रिक्रूटमेंट प्रोसेस को चलने दिया जाना चाहिए। और मैंने आपको ये बताया था कि या तो करेक्शन विंडो ओपन कर देंगे या फिर ऑनलाइन एप्लीकेशन की पोर्टल को ओपन कर देंगे। तो कई सारे कैंडिडेट का मिस हो गया था, ऑनलाइन एप्लीकेशन नहीं कर पाए थे, तो उनके लिए फिर से जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन की पोर्टल ओपन कर दी गई है। ये वेबसाइट पे हम चलकर बाकी की डिटेल्स चेक कर लेते हैं। तो टीजीटी के लिए ट्रेन ग्रेजुएट टीचर के लिए फाइव सिक्स सिक्सटी पोस्ट है। टोटल सब्जेक्ट वाइज भी मैं आपको अलग से बना के बताती हूँ। पाँच हज़ार छः सौ जो है ना साठ पोस्ट टीजीटी के लिए, हॉस्टल वार्डन के लिए सिक्स सिक्सटी नाइन पोस्ट, इसके बाद प्रिंसिपल के लिए, प्रिंसिपल के लिए थ्री हंड्रेड थ्री पोस्ट और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर अलग अलग सब्जेक्ट के लिए two thousand two hundred sixty six, two thousand two hundred sixty six post और नॉन टीचिंग के में इसके अलावा क्लर्क और जेएसए के लिए सेवन फिफ्टी नाइन है, क्लर्क एंड या JSA slash JSA and non teaching में लैब अटेंडेंट के लिए थ्री सेवेंटी थ्री है और इसके बाद अकाउंटेंट के लिए थ्री सिक्सटी वन। इसके लिए मैं डिटेल वीडियो अलग से नॉन टीचिंग और टीचिंग दोनों के लिए बना देती हूँ। तो अपडेट ये आ गई है वेबसाइट पर ही, आप देख सकेंगे। ये ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल को फिर से ओपन कर दिया गया। ये पहले वाले ही वैकेंसीज हैं, लेकिन उस समय 18 अगस्त को पोर्टल बंद कर दिया गया था और कहा गया था कि करेक्शन विंडो आएँगे, बट कोर्ट का स्टे लगा और कोर्ट का स्टे हटा। इसमें फिर से डिसीजन हुआ होगा कि कुछ कैंडिडेट कई वजह से नहीं भर पाए, तो उनको एक मौका दिया जाए। और इसलिए, और मैंने बताया भी था कि या तो एक वीडियो बना के या तो करेक्शन विंडो आ जाएगी या फिर नए सिरे से पोर्टल ओपन हो जाएगी। तो वो कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने एप्लीकेशन नहीं की थी, मिस हो गया है जिनका, या जिनका अधूरा छूट गया है, तो वो फिर से यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। 19 अक्टूबर 2023 सभी पोस्ट के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल को वापस से ये कर दिया गया, स्टार्ट कर दिया गया। अब इससे ये भी है कि अब रिक्रूटमेंट प्रोसेस तेजी से होगा और आप एग्जाम की तैयारी में लग जाएं। अभी बहुत सारे ऐसे फेक यूट्यूबर्स थे जिन्होंने आपको कहा था कि एग्जाम होंगे सात तारीख को, आठ तारीख को, वो सिर्फ कोर्स बेचने की कोशिश करते हैं। आप लोगों को कहाँ से कंटेंट लेना है, किन वीडियोस को देखना है, ये आप खुद सोच के अच्छी तरीके से वीडियोस को देखें, क्योंकि आप अलग-अलग जगह पे वीडियोस देखेंगे, फेक न्यूज़ आपके दिमाग में भरा जाएगा, इससे आप डिस्टर्ब रहते हैं। तो ऑथेंटिक न्यूज़ कहाँ मिलती है ये चीज़ पहले समझ लेनी चाहिए और उसके बाद ही वीडियोस पे क्लिक करना चाहिए। तो फिलहाल के लिए यही है कि लास्ट डेट जो है सबमिशन ऑनलाइन एप्लीकेशन 19 अक्टूबर हो गई है।
और इसके बाद जो भी अपडेट आएगी आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर मिला करेगी। आप सभी को best wishes, thank you.